हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि देख लीजिए इस मुद्दे के बारे में चर्चा आज एग्जाम्पल के साथ होने वाली है। इंक्रिप्शन डिक्रिप्शन प्रक्रिया किस तरीके से, सारे स्टेप्स बताने वाला हूं ऑटो की साइफर के। क्या होता है भैया ये ऑटो की साइफर, इसमें कौन कौन से स्टेप्स प्रक्रिया होती है जिनके जरिए आप एक प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हो थ्रू the encryption process, और फिर एक साइफर टेक्स्ट को into again a plain text, जिसे हम लोग डिक्रिप्शन कहते हैं। तो ये encryption decryption with respect to Autokey Cipher आज अपन देखने वाले समझने वाले। एक सिंपल सा भैया जो हर बार यूज करते हैं अपन इंट्रोडक्शन के लिए, एक प्लेन टेक्स्ट, हेलो जी कैसे हैं, तो हेलो जी ले लिया मैंने इधर। अब इसका spelling H E L L O, और हमको तो ये पता ही है भैया कि हमारे जो ए बी सी इस तरीके से जेड तक जो है 0 1 2 25 तक हमने नंबर दे दिए हैं। तो उसी हिसाब से हेलो का निकलता है 7, मतलब हेलो में एच का निकलता है 7, ई का निकलता है 4, एल का 11, 11, ओ का 14। यहां तक मामला क्लियर है, बाकी का मत देखो, जहां तक मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं वहां तक देखो। <laughs> ओके, उसके बाद का मैटर अपन धीरे धीरे स्टेप वाइज सब देखने वाले हैं, सारे केसेस देखने वाले, don't worry इसी वीडियो में, ठीक है। तो यहां तक तो आ गए। अब आती है भैया देखो हमारे प्लेन टेक्स्ट के आंकड़े तो हमारे सामने आ गए, अब आती की की बारी। अब इसमें जो की है वो ऐसी नॉर्मल की नहीं होती, इसमें ऑटो की वाला फंडा होता है, यानी कि एक इनिशियल की हम लोग ले लेते हैं, जिससे जैसे फॉर मैंने एग्जाम्पल यहां पे 12 ले लिया। एक एग्जाम्पल के तौर पे इनिशियली की का एक आंकड़ा हम यहां कंसिडर कर लेते हैं, that is 12। एक इनिशियल ऑटो की हमने यहां पे असाइन कर ली 12, और फिर बचे हुए भैया, बचा हुआ अभी तो इतना की बचा है, मैसेज तो बहुत बड़ा भी हो सकता है, तो इसलिए आपका की का जो पोर्शन है वो तो अभी बचा हुआ है, आपने तो सिर्फ एक आंकड़ा रख दिया यहां पे इनिशियल, यार बाकी का क्या करोगे, तो बाकी का कुछ नहीं करना, जो आपका प्रीवियस अल्फाबेट का आंकड़ा है वो अभी आपका करंट रिस्पेक्टिवली की का आंकड़ा होगा। यानी देखो एरो देखो, 12 के आगे कौन सा आंकड़ा होगा, इस प्रश्न का उत्तर मिलेगा आपको आपके प्लेन टेक्स्ट के आंकड़े को देख के। तो ये 7 जो है ये सेकंड होगा, ये 4 जो है ये थर्ड होगा, ये 11 जो है वो आपका फोर्थ होगा, ये 11 जो है ये फिफ्थ होगा, और ये 14 आपका की के अंदर होगा ही नहीं। बात समझ में आ रही है आपको? तो यहां पे भैया ज्यादा कुछ कॉम्प्लिकेटेड किया नहीं है अपन ने, सिर्फ इनिशियली अपने की के लिए एक आंकड़ा लिया 12 समझ लो, और उसके बाद भैया कौन से आंकड़े जाएंगे, let's say for ith position, ith position कौन सा आंकड़ा आएगा, तो आपके प्लेन टेक्स्ट का जो आई माइनस वन वाला है, <laughs> यानी कि इस पोजीशन के ठीक पहला वाला जो है वो यहां पे एलोकेट किया जाएगा, इस पोजीशन के ठीक पहला वाला जो है वो यहां एलोकेट किया जाएगा, इस पोजीशन के ठीक पहले वाला जो है वो यहां एलोकेट किया जाएगा, सिमिलर फैशन में ही चलता रहेगा। एंड ऑब्वियसली बात है लास्ट वाला तो आपका काउंट होने ही नहीं वाला की के अंदर। इतना क्लियर है भैया? तो चलो भैया हमारी की बन गई। अब इसके आगे क्या करना है, इस फॉर्मूले को फॉलो करना है। आपके पास आपका जो प्लेन टेक्स्ट है उसके आंकड़े हैं, आपके पास अभी की के आंकड़े आ चुके हैं, अब बस इन दोनों को ऐड कर दो और मॉड 26 लगा दो। इसमें हम रिमाइंडर में डिवाइड तो कर ही रहे हैं, लेकिन we are interested here in the remainder part, ठीक है। तो क्या करना भैया, ऐड करो 12 प्लस 7 19, अब यहाँ देखो साइफर टेक्स्ट का सारा कैलकुलेशन किया हुआ है। 12 plus seven nineteen, seven plus four eleven, four plus eleven fifteen, eleven plus eleven twenty two, eleven plus fourteen twenty five. बात क्लियर है? अब इसमें मॉड 26 मॉड 26 सब में लगा देंगे, और जैसे ही मॉड करता हूं तो आपको यार सिंपल सी बात है, अब 26 से लेस देन वाली ये सभी आंकड़े, तो जो का त्यो जो का त्यो जो का त्यो वैसा का वैसा आ जाएगा। या 19 का 19, 11, 15, 22, 25, ये हम लोग बहुत पहले कर चुके हैं, बहुत सारे एल्गोरिथम में भी ये जो मॉड का बिहेवियर है हम देख चुके हैं जी, ठीक है। बड़ा सिंपल सा मामला है। अब हम सिंपली क्या करेंगे, अपने जो ये कैरेक्टर और आंकड़ों का मैपिंग है उसको रेफर करेंगे, देखेंगे 19 के लिए कौन है, टी है, एक बार देख लेना, 19 के लिए टी है। लॉजिक समझो, फंडा समझो कि हो क्या रहा है। 11 के लिए एल है, वो तो हमने यही देख लिया था, 11 का एल है, 15 का पी है, 22 का डब्ल्यू एंड 25 तो जेड होना मानता ही चाहिए कि नहीं, वो दिख रहा है अपने को, उसमें क्या ही है ना, दो राहें हैं। तो चलो भैया अपना साइफर टेक्स्ट तो हम लोग जनरेट कर चुके हैं। अब ये साइफर टेक्स्ट हम लोगों का जाएगा डिक्रिप्शन के लिए, तो उसमें फॉर्मूला क्या है, कुछ नहीं भैया, C minus K mod twenty six। C मतलब क्या, साइफर टेक्स्ट, ये उसके आंकड़े, के मतलब क्या आपकी की, उसके आंकड़े, ये देखो उसी के आंकड़े मैंने लिए, और उसमें भैया सब्ट्रैक्ट करके मॉड 26 अपने को लगाना है। जैसे कि फॉर एग्जांपल टी का 19 है, तो यहां देखो 12 माइनस 19 नहीं, 19 माइनस 12, साइफर आंकड़ा माइनस की आंकड़ा, दैट इज 19 माइनस 12, तो वो कितना निकल के आ जाता है, अच्छा यहां लिखा है, यहां लिखा है 7, तो 19 माइनस 12 is 7, 11 minus 7 is 4, 15 minus 4 is 11, 22 minus 11 is 11, 25 minus 11 is 14। बात क्लियर है? लगा दो भैया मॉड, ये वाला पोर्शन अभी बचा है फॉर्मूले का, तो मॉड 26 मॉड 26 भैया सब 26 से लेस देन है, तो जो का तो जो का तो लिख दो भैया 7 4 11 11 14 एंड आगे आपका हेलो वापस से आपको मिल गया just by following these two formula. लेकिन मजा नहीं आया है कि नहीं, बेसिक आइडिया तो पता चल गया कि हो क्या रहा है, लेकिन थोड़ा सा और भी केसेस को यार थोड़ा नापा तोला जाए, समझा जाए कि नहीं। यानी कि for example let's say let's say just मैं एक एग्जांपल कंसिडर कर रहा हूं, यहां पे अगर मैं 12 ले लूं, let's say not 11, L के बाद क्या होता है, एम होता है ना, तो let's say my message is something like this, something like this, my message is something like this, ठीक है। यहां 12 है तो यहां पे भी आपका की में 12 आ जाएगा, सही बात है, और ये आपका 12 प्लस 11 कितना हो जाएगा, नॉट 22, यहां 23 हो जाएगा, और ये 14 प्लस, मैं बस थोड़ा सा एक आपको केस दिखा रहा हूं कि जहां पे अगर मेरा एडिशन 26 आ जाए तो फिर क्या होगा, ये भी एक केस है ना, ये भी इंपॉर्टेंट है ना, ये भी आपको चीज पता होनी चाहिए। तो वो चलो उसके बारे में डिस्कशन करते हैं। तो ये 14 प्लस 12 कितना हो जाएगा, 26, 26 मॉड 26 कितना होता है, 26 को अगर 26 से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर क्या मिलेगा, जीरो अंडा, है कि नहीं। तो अपने क्या मिल जाएगा भैया, यहाँ पे 25 की जगह, यहाँ 25 की जगह जीरो मिल जाएगा, और जीरो पे क्या है वो तो हमें पता है भैया, ए लगा के रखा है, तो ये हमारा साइफर टेक्स्ट आ गया। लेकिन अभी भी नहीं आया, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, यहाँ 22 नहीं होगा, यहाँ पे 23 हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, 23 हो जाएगा। तो W, तो यहाँ पे आई थिंक अपना W की जगह X आ जाएगा। Correct me if I am wrong in the comment section. आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ तक मामला आ गया, तो मुझे ये अभी बदलना है, बाकी सब सेम रखा है। कुछ केसेस आपके लिए मैं बस बदलने वाला हूँ। यहाँ A है तो इसका यहाँ पे जीरो हो जाएगा और ये 23 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि अभी कुछ ऐसा कैलकुलेशन आने वाला है जिसके बारे में आपको आइडिया होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए, बेसिक चीज है, ठीक है। तो यहाँ तक आ गया भैया मामला, अब क्या करना है, चलो सब्ट्रैक्शन कैरी आउट करो, सिंपल सी बात है। हाँ ये भी की भी अपने को बदलनी, की अभी तक बदली नहीं है मैंने, यस करेक्ट। तो 19 माइनस ट्वेल्व सेवन सही है, 11 माइनस सेवन फोर्टीन सही है, 15 माइनस फोर इलेवन सही। अब देखो, अब आता है मजा, अब मजा आएगा। 23 माइनस इलेवन, 23 माइनस इलेवन कितना आता है, इट शुड बी 12, सही बात है कि नहीं? अगर आपको ऐसा नहीं समझ में आ रहा तो इसको ऐड करो, 12 plus eleven twenty three again it is coming, तो सब्ट्रैक्शन इज करेक्ट। अब आते हैं जीरो माइनस, देखो ये जीरो माइनस ट्वेल्व है तो यहां पे 14 नहीं आएगा, यहां पे माइनस ट्वेल्व आएगा। अब आता है कैलकुलेशन में ट्विस्ट, यानी कि अभी हमारा फॉर्मूला हो गया है minus twelve mod of twenty six. ये वाले फंडे तो सब 26 से छोटे हैं, 7 4 11 12, तो इनका तो भैया सीधा सीधा मामला आपके सामने आ जाएगा कुछ इस तरीके से। देखो एच ई एल एम, यहां तक मामला करेक्ट है अपना, लेकिन ये कैसे लाओगे, ओ यहां तो माइनस बारह दिख रहा है, तो इसका कैलकुलेशन कैसे करोगे? तो बेसिकली इनको कहते हैं कुछ ऐसे न्यूमेरिकल्स जो कि नेगेटिव मॉड ऑपरेशंस हमारे होते हैं, तो उनको बड़े सिंपल तरीके से कैसे सॉल्व किया जा सकता है। ये जो आपका नेगेटिव आंकड़ा है इसको रख दो भैया एलएचएस में, सही बात है। और फिर उसके बाद 26 इंटू क्यू करो प्लस यहां पे हमारा रिमाइंडर रहेगा। तो इस फॉर्मूले में भाई साहब अपने को ये फाइंड करना है रिमाइंडर। अब रिमाइंडर, डिवाइजर, क्वेश्चन, डिविडेंड, ये सब तो भैया चीजें आपको पता ही होंगी। तो इस फॉर्मूले के थ्रू देखो अपने को इंटरेस्ट है रिमाइंडर फाइंड करने में, ठीक है। और जो रिमाइंडर है वो कैसे फाइंड करेंगे, let's substitute some value for Q. Normally भैया हम जो क्यू की वैल्यू को सब्स्टिट्यूट करते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल यह माइनस है ना, तो अपन भी क्यू को माइनस में लेने की कोशिश करते हैं। जैसे कि let's say Q equal to अगर मैं माइनस वन ले लूं तो क्या हो जाएगा, 26 into minus one plus R. तो ये क्या हो जाएगा, माइनस ट्वेंटी सिक्स प्लस आर। तो भैया आर फाइनली क्या मिलेगा, माइनस ट्वेंटी सिक्स होगा, नहीं प्लस ट्वेंटी सिक्स। जब माइनस इधर चला जाएगा तो वो प्लस हो जाएगा, लेकिन 12 तो भैया उधर ही है, वो भी माइनस ही है, तो भैया माइनस बारह। तो ये टोटल कितना हो गया भैया, plus twenty six minus twelve, that is equal to fourteen. तो आपका आर क्या आ गया 14, रिमाइंडर क्या आ गया 14। तो अब अगर ये 14 आ चुका है तो इसका फाइनल आंसर 14 सही तो लिखा है। <laughs> यहाँ पे सिर्फ भैया 12 अपना करना रहेगा, जो कि चेंजेस इन द हमने आंकड़े किए थे, तो उस हिसाब से हमारा 14 रिमाइंडर आ चुका है मॉड ऑपरेशन के जरिए। Minus twelve mod twenty six is nothing but 14। आप अपने कैलकुलेटर पे भी चेक कर सकते हैं, इंटरनेट पे भी जाके चेक कर सकते हैं, आपको यही रिमाइंडर देखने को मिल जाएगा 14 जो यहाँ पे लाया गया है। और ये देखो जी यही आंसर है आपका, ओ लास्ट में दिखाई दे रहा है। तो यही कुछ चीजें आपको करनी है। एक और एक्सरसाइज मैं देता हूं, जरा करिएगा और कमेंट सेक्शन बताइएगा क्या आंसर आया है। लेट्स से लेट्स से मैं ऐसा करता हूं, यहां पे एन ले लेता हूं, थोड़ा सा और थोड़ा सा और डिफिकल्ट इसको करते हैं, थोड़ा डिफरेंट करते हैं। ओके, यहाँ पे अब ये थर्टीन हो जाएगा, एम के बाद एन तो थर्टीन हो जाएगा, और यहाँ पे भैया मैं थर्टीन प्रोवाइड करूंगा। तो अभी फोर्टीन एंड थर्टीन कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन हो गया। तो अब यहाँ पे मामला ट्वेंटी सेवन का हो चुका है। बाकी ये एडिशन कितना हो जाएगा 24। सब चीजें चेंजेस करने आपको, हाँ उसी हिसाब से। मैं सिर्फ दो के साथ खेल रहा हूं, हम सबके साथ भी खेल सकते हैं, यहाँ पे सिर्फ दो के साथ मैं खेल रहा हूं, तो 24 आ गया यहाँ पे। तो what I am going to get here, x की जगह यहाँ पे आ जाएगा y, और ये कितना आ जाएगा जी 27 मॉड 26, मतलब 27 डिवाइड बाय 26, तो इसका रिमाइंडर कितना आता है जी, इसका रिमाइंडर कितना आता है जी, इसका रिमाइंडर आता है यहाँ पे one, that is nothing but B. तो यहां तक का भैया इंक्रिप्शन का मामला आप तक मैंने पहुंचा दिया। अब इसी प्रॉब्लम को आगे थोड़ा एक्सटेंड कीजिए और अपना जो डिक्रिप्शन वाला मामला है वो भी सॉल्व करिएगा, और बताइए कमेंट सेक्शन में सॉल्व हुआ या नहीं, या क्या दिक्कत आ रही है बताइए, मेंशन कीजिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ गया होगा तो इसे लाइक कर दीजिए, उससे भी ज्यादा जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वॉचिंग दिस वीडियो.